पूरा देश जब गणतंत्र दिवस का जश्न मना रहा है, उस समय आगरा में एक बहुत ही दर्दनाक घटना देखने को मिली है, एक बड़ी घटना देखने को मिली है। दरअसल तस्वीरें बयां कर रही हैं कि किस तरह से एक पुरानी धर्मशाला धर्मशाला जिसका नाम श्री रायबहादुर विशंभरनाथ धर्मशाला है, आ, सिटी स्टेशन रोड पर, उस धर्मशाला को तोड़कर उसको नया कंस्ट्रक्शन किया जा रहा था और ये कहा जा रहा है कि बड़ा कॉम्प्लेक्स बनाने की योजना थी और उस धर्मशाला के कंस्ट्रक्शन की जद में किस तरह से तमाम जो घर हैं वो आ चुके हैं। करीब आधा दर्जन घर और एक मंदिर है वो पूरी तरह से जमींदोज हो गया है और इस कंस्ट्रक्शन की जद में आ गया है और सूचना आ रही है कि एक बच्ची की दर्दनाक मौत भी हो गई है। ऐसे में आप समझ सकते हैं कि किस तरह से ये जो बिखरा हुआ मलबा है और यो किस तरह से सुरक्षा मानकों को तार-तार करते हुए इस घटना को अंजाम दिया गया है। यहाँ जो कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, तमाम और भी जो घर हैं वो भी इसके जद में हैं। तमाम हमारे लोग हमारे साथ उनसे बात करते हैं। आप बताइए, ये क्या राजू मेहरा इस ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं, क्या बनाना चाह रहे थे?
देखिए साहब, ज़्यादा जानकारी तो नहीं है, लेकिन चूंकि ये पुराना कंस्ट्रक्शन है, अब इसको बना के कोई नई चीज़ बन रही है तो बट बट नेचुरल सी बात है कि कोई ना कोई एक नई कॉमर्शियल एक्टिविटी का जन्म हो रहा होगा। लेकिन ये देखना चाहिए कि यहाँ आसपास ये पुराना शहर है, पुराने शहर में जो जहाँ पर बिल्डिंग्स हैं और डेढ़ सौ, दो सौ, दो साल पुरानी भी हैं, तो उस
मुगलिया स्ट्रक्चर है, ये बताते हैं कि उस दौर का
तो उसमें कम से कम ये जो है, ये जो बिल्डर है जिसने भी ये कार्य का कार्य को अंजाम दिया है, उसने किसी भी प्रकार की किसी सुरक्षा मानक का ध्यान नहीं रखा। उसी के ये ये है कि आज के दिन भी हम हम जो है इस ऐसी गंभीर घटना के लिए यहाँ पे बैठे हुए हैं। एक छोटे से बच्चे की जान चली गई, एक
की जान चली गई है। विवेक को, विवेक नाम के व्यक्ति हैं, उनकी दो बच्चियां दबी थी, वो दबे थे, उनको उनकी बड़ी बच्ची वैदेही को निकाल लिया, लेकिन गिन्नी की मौत हो गई।
गिन्नी की मौत हो गई है। गिन्नी गिन्नी सीरियस हालत में है सर, गिन्नी सीरियस हालत में, विवेक की भी सीरियस बताते हैं, उसका सीधा कमर का हिस्सा सीधा दबा हुआ है और सिर में चोट है काफ़ी।
सिर में काफ़ी चोट है। तो आप सकते हैं और भी लोग हमारे साथ हैं। आप बताइए कि ये तो जो भी बिल्डर बना रहा था इसको, क्या वो आ, कोई भी आप लोगों सेफ्टी मेजर्स यूज़ कर रहा था, मतलब सुरक्षा?
सेफ्टी मैनेजर कोई नहीं था सर। हम यहाँ, मेरा मकान ये है, मैं यहाँ डेली बैठ के देखता था सुबह शाम। इन्हें इतनी मट्टी खोदी यहाँ से, हम दो चार बार हम लोगों ने कहीं भी नहीं मकानों की सेफ्टी करो, उन्होंने कोई सेफ्टी नहीं करी। तो उस दौरान आज ये के हो गया। यहाँ पे इसके चक्कर में हमारे बच्चे भी, हमारा मकान भी जा सकता, हम क्या करें बताओ।
आपका कौन सा घर है?
ये पूरा।
ये घर आप ही का है?
जी।
क्या नाम है आपका?
कपिल चौहान।
कपिल चौहान। बताते हैं और भी कई सारे मकानों में क्रैक्स आ रखे हुए हैं, वो भी
जी आ जी है भाई भाई का जी आ गया एक जी है।
हाँ?
समझे
क्या कुछ देखिए,
कौन दबंग, इसके पीछे कौन दबंग रहे?
ये राजू मेहरा दबंग थे। देखिए किस राजू मेहरा, देखिए जो लोग अपनी अपनी कंप्लेन कर रहे हैं, लोगों में
क्या नाम है, क्या नाम है?
दो चार बार हमने सर कही भी इन लोगों से,
आक्रोश है। और सबसे बड़ी बात यह है कि चूंकि ये निर्माण को लेकर किसी भी तरह की नक्शा स्वीकृति नहीं की गई, तमाम जो स्टैंडर्ड्स होते हैं उसको फॉलो नहीं किया गया। यही वजह है कि रात में काम ज़्यादा होता था, गुपचुप तरीके से काम ज़्यादा होता था। और भी लोग हैं जिनमें ज़बरदस्त आक्रोश है।
और ज़्यादातर सर रात को ही काम होता था।
देखिए मैं आपको घर दिखाना चाहता हूँ, ये तमाम जो घर हैं, देखिए मैं आपको तस्वीरों के जरिए दिखाना चाहता हूँ किस तरीके से ये जो ये जो घर हैं ये पूरी तरह से जमींदोज हुए हैं। हमारे कैमरे की जद में, लेंस में वो पूरा जो घर ध्वस्त हुए हैं, गिरे हुए हैं, इस पूरी घटना की जद में आए हैं। वो तमाम जो मलबा बिखरा हुआ है वो बता रहा है कि किस तरीके से पूरे के पूरे घर ताश के पत्तों की तरह बिखर गए। और घर और जो नीचे जो इस समय जो गहराई हो रखी हुई है उसमें करीब करीब 50 से 60 फीट की गहराई, इससे भी ज़्यादा गहराई, लोग लोग 70 फीट की गहराई इस समय यहाँ नज़र आ रही है।
ज़्यादा है साहब, ज़्यादा है, सत्तर सत्तर फीट, सत्तर फीट।
तो आप समझ आप समझ सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ आप देखिए, एक छत पर खड़े जो शख्स हैं उनका कहना है कि पड़ोस में जो स्ट्रक्चर है, एक धर्मशाला और है, वो भी उसमें भी कई सारे क्रैक्स, कई सारी दरारें उसमें भी आई हुई हैं। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह से इंसान पैसों की खातिर पूरी तरह से अंधा हो रखा हुआ है। तमाम जो मानक होने चाहिए मकान बनाने के लिए, किसी भी घर कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए जो होने चाहिए, उनका उन मानकों का क्यों नहीं ध्यान रखा जाता है। और यही वजह है कि इस तरह की बड़ी घटनाएं देखने को मिलती है। इस मामले में दुखद तरीके से एक बच्ची की मौत की सूचना है। जो उनके पिता हैं विवेक, उनकी बड़ी बहन वैदेही, वो उनकी भी हालत गंभीर बनी हुई है। उनका भी एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा है। स्थानीय जो तमाम जो लोग हैं वो लोग काफ़ी ज़्यादा कहा जाए डरे हुए हैं, दहशत में हैं और इसके साथ ही उनमें आक्रोश भी पनप रहा है। और अब देखना यह है कि इस मालिक में जो ट्रस्ट के जो अध्यक्ष हैं राजू मेहरा और उनके तमाम जो जिम्मेदार लोग हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होती है, किस तरह से उन, उन, उन पर शिकंजा कसा जाता है। क्योंकि कल भी एक बड़ी घटना लखनऊ में देखने को मिली जब अलाया अपार्टमेंट के जो मालिक हैं, बिल्डर है, उस पर मुकदमा दर्ज हुआ है और उसको जेल भेजा गया। तो कुल मिला के एक बड़ी घटना आज आगरा में गणतंत्र दिवस के मौके पर देखने को मिली है। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।